आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ड्रग टारगेट्स के ऊपर कि एक ड्रग जब बॉडी के अंदर आएगी तो वो कैसे जाकर जो टिश्यूज़ वगैरह हैं उनके ऊपर टारगेट करेगी। ड्रग टारगेट्स, ठीक है, यानी वो टारगेट साइट्स क्या हैं। अच्छा, जो टारगेट्स होते हैं ना ड्रग टारगेट्स, वो दो तरह के होते हैं। एक है हमारे पास Non-Receptor Mediated एक्शंस कह लें, और एक है रिसेप्टर मीडिएटेड एक्शंस, ठीक है। यानी एक तरह से ड्रग्स ऐसे एक्ट करेंगी कि वो रिसेप्टर पे जाके बाइंड करेंगी और आगे इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी, और एक टारगेट्स हैं कि वो रिसेप्टर के साथ बाइंड नहीं करेंगी लेकिन वो क्या करेंगी, अपने एक्शन स्टिल परफॉर्म कर लेंगी। Like they have zero affinity या बाइंडिंग टू एनी रिसेप्टर, ठीक है, but still produce the effect. यानी कि वो सिर्फ और सिर्फ रिसेप्टर के साथ बाइंड नहीं करेंगी लेकिन बाकी जो है ना इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी। और वो इफेक्ट अभी हम आगे देखेंगे कि वो इफेक्ट ऐसे ही प्रोड्यूस होता है कि वो रिसेप्टर के साथ बाइंड नहीं करती लेकिन रिसेप्टर के अलावा और बहुत ही चीज़ों के साथ बाइंड कर जाती हैं, ठीक है। इसी को पहले देखते हैं, इसमें हमारे पास फर्दर दो टाइप्स हैं। एक है हमारे पास केमिकल एक्शंस हैं, ठीक है, और एक हमारे पास फिजिकल इफेक्ट्स हैं, ठीक है। केमिकल एक्शंस क्या हैं? केमिकल एक्शंस के एक एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे हमें पता है हमारे पास बॉडी के अंदर न्यूट्रलाइजेशन, या केमिस्ट्री में न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन आपने पढ़ा हुआ होगा। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में के एग्जांपल ले लेते हैं बॉडी के अंदर कि हमें पता है कि स्टमक जो है वो एच सी एल प्रोड्यूस करता है जो कि एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। अब अगर हम बाहर से कोई भी एंट एसिड दे दें, ठीक है, या कोई ऐसा कंपाउंड दे दें जो कि एज अ बेस काम करता है और वो इस तरह जब जाकर रिएक्ट करेगा तो वो हमारे पास न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगा। जैसे N A H, N H C O three, ठीक है। ये हमने क्या किया कि हम हमारे एनिमल को हमने सोडा बाइकार्ब दिया, ठीक है, तो वो जाके स्टमक के अंदर एच सी एल के साथ रिएक्ट करके क्या प्रोड्यूस करेगा, N A C L plus carbon dioxide plus water, ठीक है। तो ये क्या है, एसिड, एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करके उन्होंने एक सॉल्ट बना दिया है, एक कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है। So this is a neutralization reaction. So it is a Non-Receptor Mediated action, जहाँ पे हम कोई भी ड्रग या कुछ भी दे रहे हैं, ठीक है, एज ए ड्रग जो भी हम कंपाउंड दे रहे हैं वो केमिकली रिएक्ट करता है। फिजिकल इफेक्ट्स में क्या आता है कि फिजिकल इफेक्ट्स में ये होता है कि जो हमारी ड्रग है वो क्या करती है, वो कुछ ऐसी चीज़ों के साथ जाके बाइंड करेगी जो कि रिसेप्टर नहीं होंगे। और प्रीवियस वीडियो में वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि रिसेप्टर की एक्चुअल डेफिनेशन क्या है। रिसेप्टर की डेफिनेशन क्या है, just for sake of review, कि एक तो यह है कि उसके पास ऐसा स्ट्रक्चर जिसके पास लाइगेंड बाइंडिंग डोमेन हो और दूसरा उसके पास इफेक्टर डोमेन भी हो, ठीक है। ये आके उसके ऊपर कोई चीज़ बाइंड करे और उसके बाद वो नीचे से रिस्पॉन्स भी दे, ठीक है। तो so ligand binding domain and effector domain, ये दोनों होनी चाहिए, ये ज़रूरी है। लेकिन अगर इसके अलावा किसी तरह की भी बाइंडिंग होगी जिसमें हमारे पास इफेक्टर डोमेन से इफेक्ट उस तरह का नहीं प्रोड्यूस होगा तो हमारे पास उस उन टारगेट्स को हम रिसेप्टर्स नहीं कहते हैं, ठीक है। और इसीलिए उन टारगेट्स के साथ की बाइंडिंग को हम Non-Receptor Mediated एक्शंस के अंदर फिजिकल इफेक्ट्स में काउंट करते हैं। इसके एग्जांपल्स देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास है डिफरेंट एंजाइम्स, ठीक है। एंजाइम्स की एग्जाम, अब एंजाइम्स क्या हैं? एंजाइम्स जो हैं वो कोई भी वो नहीं है, क्या उसे कहते हैं, रिसेप्टर नहीं है। इसकी एग्जांपल से आई एलाबोरेट फर्दर। अब एग्जांपल ले लेते हैं, हमारे पास क्या है, हमारे पास एक ड्रग क्लास है एनसेड्स की, ठीक है। ये हम एज एन एंटीबायोटिक या फिर एज अ पेन किलर देते होते हैं, ठीक है। एनसेड क्या करता है कि एनसेड बॉडी के अंदर जाकर दो एंजाइम्स हैं, COX one COX two enzymes के साथ वो बाइंड करेगा। जब इसके साथ बाइंडिंग होगी तो क्या होगा, प्रोस्टाग्लैंडिन्स पीजीज बनना बंद हो जाएंगे। नॉर्मल साइकिल होती क्या है कि बॉडी के अंदर क्या होता है कि डिफरेंट लिपिड कंपाउंड है, एक्चुअली मैं उसकी डिटेल में यहाँ पर नहीं जाना चाह रही because जब हम एनसेड्स पढ़ेंगे तो we will see कि प्रोस्टाग्लैंडिन प्रोड्यूस कैसे होते हैं, but just for sake of this concept कि डिफरेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं, लिपिड मॉलिक्यूल्स, ठीक है, उनके थ्रू क्या होता है कि उनके ऊपर कॉक्स एंजाइम एक्ट करती है और प्रोस्टाग्लैंडिन्स प्रोड्यूस करती है। ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स क्या करते हैं, ब्रेन को जाके हिट करेंगे, ठीक है, और क्या होता है, फीवर हो जाता है, ठीक है। अब इन प्रोस्टाग्लैंडिन्स ना बने, ठीक है, अब एक बुखार वाला जानवर आपके पास है, उसको आप क्या करते हैं, आप एनसेड देते हैं, तो एनसेड इसमें क्या करता है, वो इस प्रोटीन के एंजाइम के साथ बस जाके बाइंड कर देता है, तो ये अपना फंक्शन नहीं कॉज करती, ठीक है। बट ऐसी बात नहीं है कि इस एंजाइम के पास कोई इफेक्टर डोमेन है और वो एनसेड के बाइंडिंग के बाद वो इफेक्ट जो है ना प्रोड्यूस करी है, किसी तरह से किसी और कोई आयन चैनल की सीरीज स्टार्ट कर दी है, कोई एक्शन स्टार्ट कर दिया जिसके थ्रू वो प्रोस्टाग्लैंडिन की प्रोडक्शन को बंद करिए, नहीं, सिंपली इसमें यह होता है एनसेड आया, बाइंड किया और इसने उसको लॉक कर दिया कि भाई अब तुमने काम नहीं करना, ठीक है। तो क्या है कि इसमें सिर्फ सिंपल बाइंडिंग हो रही है, कोई लाइगेंड बाइंडिंग डोमेन तो इस पर है एंजाइम के कि वो एक ड्रग आके बाइंड कर रहा है, लेकिन कोई इफेक्टर डोमेन नहीं है, ठीक है। तो बस उसका फंक्शन इसी तरह बाइंडिंग से रुक जाता है। तो ये क्या है, ये फिजिकल इफेक्ट्स के अंदर हमारे पास पहली एग्जाम्पल है ऑफ the enzymes. दूसरी हमारे पास है डीएनए। डीएनए जो है, डीएनए के ऊपर डिफरेंट हमारे पास ड्रग क्लास है फ्लोरो क्विनोलोन्स की, ठीक है। जो क्विनोलोन्स ड्रग है इनका इफेक्ट क्या होता है, वो डीएनए पे जाके एक्ट करती हैं, ठीक है, और जो है वो फंक्शन वगैरह और रोकेंगी, ठीक है। तो ये भी जो डीएनए है, डीएनए को हम रिसेप्टर नहीं कहते, DNA is not a receptor. तो क्या है कि फिजिकल इफेक्ट्स में ये हमारे पास दूसरी एग्जाम्पल है। तीसरी एग्जाम्पल हमारे पास है माइक्रो ट्यूब्यूल्स की। माइक्रो ट्यूब्यूल्स you know हमारे पास सेल है, उसके अंदर सेल के स्ट्रक्चर मेंटेन करने के लिए जो है वो हमारे पास माइक्रो ट्यूब्यूल्स होती हैं, ठीक है। तो वो जो माइक्रो ट्यूब्यूल्स हैं उनके साथ जब जाके कोई ड्रग बाइंड करेगी तो वो भी Non-Receptor Mediated एक्शन में आता है। और माइक्रो ट्यूब्यूल्स के साथ बाइंड करने वाली एक ड्रग बहुत फेमस ड्रग है, एंटी कैंसर ड्रग जो कि विनक्रिस्टीन है, ठीक है। वो इसके साथ बाइंड करती है, बस सेल अपना फंक्शन नहीं परफॉर्म कर सकता, that's why जो कैंसर ड्रग्स वगैरह हैं, सॉरी कैंसर सेल्स हैं, उनकी डेथ वगैरह स्टार्ट होगी। उसके बाद जो चौथा है हमारे पास वो है carrier proteins. Carrier proteins basically transport proteins वगैरह भी होती हैं, ठीक है। इसमें हमारे पास जो एग्जांपल आती है इन प्रोटीन्स यानी इन एंजाइम्स वगैरह के साथ जो बाइंडिंग होती है वो हमारे पास क्या है, ओमेप्राजोल की एग्जांपल है। ओमेप्राजोल भी बेसिकली एक एंटासिड है। होता क्या है कि let suppose if this is your stomach और your animals stomach, तो ये क्या है, ये डिफरेंट सेल्स हैं, ठीक है। इन सेल्स में यहाँ पे हमारे पास एक पंप्स होते हैं, ठीक है, प्रोटॉन पंप्स, ठीक है, जो कि एटीपीएस ड्रिवन होते हैं, यानी एटीपी की एनर्जी ले इस्तेमाल करके क्या करते हैं, वो हाइड्रोजन को अंदर फेंकेंगे। और फिर इसी तरह कुछ और पंप्स होते हैं जो क्लोरीन को अंदर लेके आएंगे और वो एच सी एल प्रोड्यूस होगा। अब इन प्रोटॉन पंप्स के साथ, यानी ये जो प्रोटीन्स हैं, ठीक है, ये जो एंजाइम्स हैं, सिर्फ इनके साथ ओमेप्राजोल ने आके क्या करना है, बाइंड करना है। बाइंडिंग हो जाएगी तो ये अपना फंक्शन तो नहीं परफॉर्म कर सकेंगे कि ये हाइड्रोजन को अंदर फेंकें, तो ये क्या है, इस तरह इनका फंक्शन ब्लॉक होता है, ठीक है। तो just these examples are just of the physical binding of a drug. अच्छा, इसमें जो लास्ट टाइप है फिजिकल इफेक्ट्स के बारे में वो है ion channels. Ion channels basically हमारे पास दो तरह के होते हैं, ठीक है। एक होते हैं वोल्टेज गेटेड और एक होते हैं लाइगेंड गेटेड। लाइगेंड गेटेड जो है वो Non-Receptor Mediated के अंदर नहीं आते, तो हम उनको रिसेप्टर मीडिएटेड के अंदर देखेंगे, बट यहाँ पर आयन चैनल जो है वो वोल्टेज गेटेड हैं और उसकी एग्जांपल है लाइडोकेन की। लाइडोकेन एक लोकल एनेस्थीसिया होता है कि हमने जिस जगह पे let's suppose ये एक पॉ है, ठीक है, एक एनिमल का, तो हमने जिस जगह पे उसको कट देना होता है तो वहाँ पे हम उसकी इन्फिल्ट्रेशन कर देते हैं, ठीक है। हम वहाँ पे इसे इंजेक्शन के थ्रू डिफरेंट स्पॉट्स पे लगाएंगे और क्या होता है कि जो इफेक्ट है पेन का वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन ये इफेक्ट प्रोड्यूस होता कैसे है, let's see that. Basically इसके इस चीज़ को समझने के लिए एक्शन पोटेंशियल जो है उसकी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग ज़रूरी है। Uh, अगर तो आपकी है वेल एंड गुड, अगर आपकी नहीं है तो you can go and watch my video on the action potential. इसमें यह है कि होता यह है कि हमारे पास जो आयन चैनल्स हैं वो मेम्ब्रेन के अंदर एम्बेड होते हैं, ठीक है। ये हमारे पास एक मेम्ब्रेन है, ठीक है, और हमें पता है कि रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल ये होता है कि इनसाइड जो है वो मेम्ब्रेन नेगेटिव होती है और आउटसाइड जो मेम्ब्रेन होती है वो होती है पॉजिटिव, ठीक है। अब होगा क्या कि let's suppose कोई भी पीछे से नर्व इम्पल्स आई है, ठीक है, कोई भी स्टिमुलस था, चाहे आपने जो है हाथ को टच किया है, प्रेशर दिया है, ठीक है, कोई भी मैकेनिकल स्टिमुलस आपने दिया है, ठीक है, बॉडी के किसी पार्ट पे, अब वहाँ से जो भी नर्व्स थी जा रही थी, जो मैसेज लेके आएंगे, उनमें एक्शन पोटेंशियल मूव होना होता है। तो एक्शन पोटेंशियल ऐसे मूव होता है कि जो इनर साइड होती है वो इलेक्ट इलेक्ट्रो पॉजिटिव होना शुरू हो जाती है और आउटर साइड इलेक्ट्रो नेगेटिव हो जाती है। बेसिकली ये वही होते हैं, कुछ लीकी आयन चैनल्स होते हैं, उनके थ्रू क्या होगा कि ये आयन शिफ्ट हो जाता है। जब ये होता है ना तो वोल्टेज शिफ्ट जब आता है तो जो वोल्टेज गेटेड आयन चैनल्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं और वो क्या करते हैं, वो फर्दर सोडियम को इन करेंगे, वो फर्दर आइंस को अंदर भेजना शुरू कर देते हैं। इसलिए मज़ीद एक्शन पोटेंशियल आगे जाता जाता है अलॉन्ग द नर्व मेम्ब्रेन, ठीक है, और क्या है कि वो एक एक्टिविटी परफॉर्म होती है। लिडोकेन की भी जो लोकल एनेस्थीसिया उसकी भी एक्टिविटी यही है, वो इन आयन चैनल्स में क्या करता है कि इनके थ्रू सोडियम को वो अंदर भिजवाएगा, ठीक है, और इस तरह वो इलेक्ट्रिक जो एक्टिविटी है वो नर्व जो मेम्ब्रेन है उसकी ख़राब मतलब ऑल्टर करवा देता है। और जब ये ऑल्टर ऑलरेडी से हो चुकी होगी मेम्ब्रेन, इतनी ज़्यादा हो चुकी होगी कि वो आ, जो डीपोलराइजेशन है वो इस लेवल की है कि उसके बाद जब आप फर्दर स्किन के ऊपर कोई इंसिजन देते हो एनिमल को या कोई कट देते हो, कोई स्टिमुलस देते हो, तो उसकी पेन जो है वो परसीव नहीं होती। क्यों? क्योंकि आपका जो नर्व है, जो आपकी नर्व मेम्ब्रेन है वो ऑलरेडी फायर हो चुकी है, यानी कि वो ऑलरेडी जो है वो इम्पल्स जो है वो वहाँ से गुजर चुकी है और वो जो है इलेक्ट्रिक एक्टिविटी ऑल्टर हुई हुई है, ठीक है। तो इस एक्टिविटी जो ऑलरेडी ऑल्टर हुई हुई है उसके ऊपर मजीद तो ऑल्टर नहीं होना ना, ठीक है, तो मजीद इम्पल्स नहीं आ सकती, तो मजीद पेन की परसेप्शन नहीं आती, ठीक है। तो ये लिडोकेन का आयन चैनल के ऊपर फंक्शन है। बाकी ये बात आपको एक्शन पोटेंशियल के नॉलेज से ज़्यादा सही समझ में आ जाएगी, और जब हम रिसेप्टर मीडिएटेड एक्शन के अंदर जो आयन चैनल्स आते हैं लाइगेंड गेटेड उनको भी जब पढ़ेंगे तो you will get a better difference. उसके बाद रिसेप्टर मीडिएटेड एक्शंस आते हैं, ठीक है। रिसेप्टर मीडिएटेड एक्शन से हमारे पास बेसिकली चार टाइप्स हैं रिसेप्टर्स की, जिसमें हमारे पास पहला है जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर्स, ठीक है। दूसरा हमारे पास है enzyme link enzyme linked receptors, ठीक है। तीसरा हमारे पास है आयन चैनल्स, ठीक है। और ये आयन चैनल्स हमारे पास कौन से हैं, ये हैं लाइगेंड गेटेड। जब हम इनको देखेंगे तो you will understand those voltage gated well. उसके बाद हमारे पास जो चौथा है वो है न्यूक्लियर रिसेप्टर्स, ठीक है। तो रिसेप्टर मीडिएटेड एक्शन में हमारे पास बेसिकली चार टाइप्स ऑफ रिसेप्टर्स आते हैं, ठीक है, रिसेप्टर मीडिएटेड एक्शंस, और uh, इनकी डिटेल हम अगली वीडियो में देखेंगे। That's all, thank you.